नमस्कार दोस्तों, welcome to Oshi Astrology. मैं नीतू सिंह। दोस्तों, मुझसे जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे कि वीडियो के अपडेट आप सभी लोगों तक पहुंचती रहे। अगर आप चाहते हैं सुखी जीवन, चाहते हैं कि आपका जीवन सुखमय हो, तो कुछ ऐसी छोटी छोटी सी बातें हैं जिनको अगर हम अपने जीवन में ढाल लेते हैं तो ये छोटी बातें हमारे जीवन को सुखी बना सकती हैं। तो चलिए जानते हैं। खुद की कमाई से कम खर्च हो ऐसी ज़िंदगी बनाएं कि अगर आप दस रुपये कमाते हैं तो नौ रुपये ही खर्च करें। ऐसा नहीं कि आप दस रुपये कमा रहे हैं तो आपके ग्यारह रुपये खर्च हो रहे हैं, तो आपके घर में कभी भी पैसों की तंगी समाप्त नहीं होगी। तो अपने खर्चे से एक रुपये आप बचा के ज़रूर चले। मतलब कहने का मतलब आप समझा समझ जाइए जो मैं एग्जाम्पल दे रही हूँ। कमाई से ज़्यादा भूल कर भी खर्च ना करें। दिन में कम से कम दो लोगों की तारीफ़ ज़रूर करें। लोग बुराइयां तो बहुत करते हैं, वो फ़लाना ऐसा है, फ़लाना वैसा है, तो वो रिश्तेदार ऐसा है, ये रिश्तेदार ऐसा है। तो कभी-कभी आप किसी की तारीफ़ भी करना शुरू करें। दो लोग ऐसे हो जिनकी रोज़ नियम से आप तारीफ़ करें। दो लोग आपकी ज़िंदगी में कोई भी ऐसा हो कि तारीफ़, आपको सिर्फ बुराई नहीं करनी। अगर आप बुराई ही सिर्फ करेंगे तो आपके जीवन में निगेटिव एनर्जी का हमेशा प्रवेश रहेगा, जो आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा वास करती रहेगी, आपकी, आपका दिमाग भी निगेटिव होता चला जाएगा। तो दो लोग ऐसे चुनिए जो आपको अच्छे लगते हैं, उनकी तारीफ़ लोगों के बीच में करना शुरू कीजिए। तो आप देखेंगे कि आपके जीवन में खुद ब खुद बहुत सारे बदलाव होने शुरू हो जाएंगे। कहते हैं ना, जो आप दोगे सामने वाले को वही आपको वापस मिलता है। खुद की भूल स्वीकार करने से कभी संकोच ना करें। अगर आपसे कोई गलती हो जाती है तो आप उसको एक्सेप्ट कर लें बहुत बिंदास होके कि हाँ मुझसे ये गलती हुई थी, जो भी हो आपके घर का सदस्य हो उसे सॉरी बोल दें या भगवान के सामने बोल दें कि मुझसे ये गलती हुई है, मैं इस चीज़ की माफ़ी मांगता हूँ। ये नहीं कि आपकी आपने गलती भी की और आप अकड़ के खड़े भी रहे हैं, आप झुके भी नहीं, तो ये चीज़ गलत होती है। रोज़ हो सके तो उगते हुए सूरज को देखें, उगते हुए सूरज को जल दें। अगर आप जल नहीं देते हैं तो कम से कम आप प्रणाम तो ज़रूर करें। उगते हुए सूरज को देखें, आपके जीवन में भी ऐसा ही बदलाव आएगा, आपके जीवन में भी, आपका जीवन भी उगते हुए सूरज की तरह आगे बढ़ता चला जाएगा। बहुत ही ज़रूरी हो तभी कोई चीज़ उधार लें। कभी होता है ठीक है, कभी हमें ज़रूरत पड़ जाती है, बहुत मुश्किल टाइम आ जाता है कभी कभी कि हमें उधार लेना ही पड़ता है, तो ज़रूर ले लें, लेकिन हो सके तो कभी उधार की ज़रूरत, ऐसा नहीं आप बेफालतू में उधार ले रहे हैं अपनी इच्छाओं की, जो जिसकी कोई ज़रूरत नहीं है उसे पूरा करने के लिए आप उधार ले रहे हैं, तो इससे आप हमेशा तंगी में ही रहेंगे, आपके जीवन में कभी भी सुख नहीं आएगा।
कभी भी चप्पल जूतों को इधर उधर बिखेर कर ना रखें कि चारों तरफ़ जूते चप्पल फैले हुए हैं। एक अच्छे से आप जहाँ स्टैंड है वहाँ रखिए और जो पहनते हैं उनको भी सलीके से रखिए, नहीं उल्टे पड़े हैं, पलटे पड़े एक के ऊपर एक चढ़े पड़े हैं। ऐसा करने से जीवन में परेशानियों का सामना करना पड़ता है। बिना बुलाए अपने किसी मित्र के यहाँ भी ना जाए, रिश्तेदारों के भी यहाँ ना जाए, कोई कितना भी घनिष्ठ हो, बिना बुलाए किसी के घर कभी भी नहीं जाना चाहिए। इस चीज़ को भी अपने दिमाग में अच्छे से बैठा लें। कर्ज और शत्रु को कभी बड़ा ना होने दें। समझ में आई बात? शत्रु से दूर रहें, कर्ज जितनी जल्दी चुका दे उतना ही अच्छा है। तो कर्ज और शत्रु को कभी भी बड़ा नहीं होने देना है। ईश्वर में अटूट भरोसा रखें। ईश्वर में ऐसा भी लोग होते हैं ना कि भरोसा नहीं करते हैं कि भगवान तो है ही नहीं, लोग ऐसे ही ढोंग करते हैं, अंधविश्वास ज़्यादा लोगों में जागृत हो रहा है, तो ऐसा नहीं है। ईश्वर है और ईश्वर पे अटूट भरोसा करना शुरू कर दीजिए। आज के काम को कल पर ना टालें, आलस ना दिखाएँ। अगर आज आपका काम है तो उसे शिद्दत से करें और तुरंत करें। आलस आपको बिल्कुल भी नहीं दिखाना है अगर आप अपने जीवन को सुखी बनाना चाहते हैं। अपनी कमाई में से कुछ दान ज़रूर करें, चाहे जितना भी हो, एक रुपये हो, जैसी आपकी इच्छा, जैसी आपकी हैसियत, जैसी आपकी आस्था, दान देना ज़रूर शुरू कर दें। जो हर वक्त अपना रोना रोते हैं ऐसे लोगों से दूर रहें। ऐसे लोग आपके जीवन में भी नकारात्मकता फैला देंगे, जो हमेशा अपने रोना ही लेके बैठ जाते हैं, मेरे साथ ये है हो रहा है, मेरे साथ वैसा हो रहा है, वैसा हो रहा है। तो ऐसे निगेटिव लोगों को या तो समझा दें कि आप निगेटिव चीज़ें ना बोलें, आप अपने हमेशा पॉजिटिव, ऐसा नहीं है कि आपके साथ बुरा हो रहा है तो हमेशा बुरा ही होगा, नहीं, वो दुख के बाद सुख और सुख के बाद दुख आता है, यही रीत चली आ रही है। तो निगेटिव लोग जो हम उनकी आदत ही है हमेशा निगेटिव बोलने की, तो ऐसे लोगों से अपने अपने आप को दूर कर लें, दूरी बना लें। खुद को सकारात्मक और खुश रखें, हमेशा पॉजिटिव सोचें, अच्छा हो रहा है, अच्छा हो रहा है, अच्छा हो रहा है, हमेशा खुश रहें, चाहे कितनी भी तकलीफ हो, चेहरे पे हमेशा मुस्कान होनी चाहिए। तो सुखी जीवन आपका आने से कोई भी नहीं रोक सकता, भगवान भी नहीं, अगर आपके अंदर ये आदत है। घर को साफ सुथरा रखें, महका कर रखें, सुगंधित बना कर रखें। घर में कभी भी गंदगी ना फैलाएं। तुरंत घर में जो कूड़े इकट्ठा होता रहता है, कोई सामान ऐसा जो यूज़ नहीं करें उसे तुरंत निकालते जाइए। नहीं इकट्ठा कर रहे, इकट्ठा कर रहे, इकट्ठा कर रहे, इकट्ठा नहीं करना है, उसे तुरंत बाहर निकालते जाइए। तुरंत अपने घर में थोड़ा सा इत्र वगैरह छिड़क के रखिए, अरोमा वगैरह जलाइए, धूप बत्ती अच्छी अच्छी जलाइए, जैसे कि अगर कोई आपके घर में प्रवेश करता है तो उसका मन बिल्कुल खुश हो जाए, उसे ऐसा लगता है कि पॉजिटिव एनर्जी इस घर से, अच्छे वाइब्स आ रहे हैं इस घर से। ऐसा आपको अपने घर को बना के रखना है कि जो गेस्ट आता है, जो मेहमान आता है, उसका बार बार आपके घर आने का मन करे। तो आपको ऐसा अपना घर बना के रखना चाहिए।
अपने घर के पर्दे हुए, चदरें हुई, सोफ़ा कवर हुए, इन्हें साफ़ रखें। नहीं कि आप छः महीने पे एक बार धुल रहे हैं इन्हें, पर्दे छः महीने पे धुल रहे हैं, सोफ़ा कवर छः महीने पे धुल, क्योंकि उसमें इतनी ज़्यादा धूल मिट्टी इकट्ठी होती है और निगेटिव एनर्जी आपके घर में इकट्ठी हो रही है और आपको पता भी नहीं चल रहा है। तो इन्हें समय समय पर आपको वॉश करना है, इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। आलस नहीं कि चलो दिवाली पे मेरे पर्दे धुले तो अगली दिवाली पे धुलेंगे, ऐसा आपको नहीं करना है। सारी चीज़ों का आपको ध्यान देना है। अगर आप चाहते हैं कि आपका जीवन सुखी रहे, सुखी जीवन के लिए सारी चीज़ें आपको अपने जीवन में ढाल लेनी चाहिए, जिससे कि आपके जीवन में खुशियाँ हमेशा बनी रहें, कभी भी आपके जीवन से खुशियाँ जाए नहीं। दोस्तों, तो ये थी छोटी छोटी बातें, लेकिन बहुत काम की बातें जो आपके जीवन को सुखी बना देंगी, जो आपके जीवन में खुशियाँ भर देंगी, जो आपके जीवन में रंग भर देंगे। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई, वीडियो लाइक करें, शेयर करें, मुझसे जुड़ने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे। जय माता दी।